घर में घुसकर फिल्मी स्टाइल में विवाहिता का अपहरण करने का मामला सामने आया है। बदमाश दो गाड़ियों में सवार होकर आए थे। अपहरण से पहले बदमाशों ने विवाहिता के ससुर, सास व अन्य सदस्यों की आंखों में मिर्ची डाल दी, फिर जमकर मारपीट की। उसके बाद विवाहिता को गाड़ी में डालकर ले गए। घटना रविवार रात की है। झुंझुनू के सुल्ताना थाना क्षेत्र के चनाना गांव की है। घटना से जुड़ा एक वीडियो भी सामने आया है, जिसमें चेहरे को कपड़े से ढके हुए कुछ लोग घर में घुसते हुए नजर आ रहे हैं। विवाहिता के ससुर गणेश सोनी ने बताया कि घटना के दौरान वह घर पर ही था। अचानक मेरी बेटे की बहू की चिल्लाने की आवाज़ आई। दौड़कर देखा तो कुछ लोग मेरी पुत्रवधू से जबरदस्ती उठाकर ले जा रहे थे। रोकने की कोशिश की तो हमारी आंखों में मिर्ची डाल दी। मेरे और मेरी पत्नी के साथ जमकर मारपीट की और पुत्रवधू का अपहरण कर ले गए। उन्होंने आरोप लगाया कि अपहरण करने वाले उसके पुत्रवधू के पीहर के ही लोग हैं। प्रेम विवाह के चलते उन्होंने अपहरण किया है। चनाना निवासी जितेंद्र सोनी तेईस वर्षीय पुत्र गणेश सोनी ने नागौर निवासी बीस वर्षीय मोनिका कंवर से तीन महीने पहले हिसार में प्रेम विवाह किया था। इस बात से नाराज होकर पुत्रवधू के परिजन जान से मारने की धमकी दे रहे थे। उसने बताया कि अपहरण करने वालों में पुत्रवधू मोनिका कंवर के पिता, मामा, उसके बेटे सहित दस बारह लोग आए थे। घर में रखे जेवरात व कैश भी ले गए। चनाना निवासी जितेंद्र सोनी पुत्र गणेश सोनी की नागौर निवासी मोनिका कंवर से सोशल मीडिया पर पहचान हुई थी, जिसके बाद 5 अप्रैल 2024 को दोनों घर से निकल गए। इसके बाद उसी दिन हिसार के सनातन मंदिर में दोनों ने शादी कर ली थी। इसके बाद दोनों साथ रहे। फिर 30 अप्रैल को झुंझुनू एसपी के पास पेश हुए, अपनी सुरक्षा की मांग की। लड़की की 5 अप्रैल को नागौर कोतवाली थाने में गुमशुदगी दर्ज हुई थी। इसके बाद 23 अप्रैल को नागौर कोतवाली थाने ही लड़के जितेंद्र के खिलाफ लड़की के पिता ने अश्लील वीडियो वायरल करने का मामला दर्ज करवाया था। जब दोनों 30 अप्रैल को झुंझुनू एसपी के पास पेश हुए, तब झुंझुनू पुलिस ने नागौर पुलिस को सूचना दे दी। नागौर लड़के और लड़की को नागौर ले गए। लड़के जितेंद्र को गिरफ्तार कर लिया गया और लड़की को एसडीएम के पास पेश किया गया। लड़की ने लड़के का साथ जाने की मांग की। पुलिस ने लड़के को 2 मई को कोर्ट में पेश किया। लड़की के बयानों के आधार पर जमानत हो गई। 2 मई 2024 को लड़के के परिजन लड़का और लड़की को लेकर चनाना आ गए। तब से दोनों पति पत्नी के रूप में दोनों चनाना अपने घर पर रह रहे थे।